Hi guys, I am Abhijeet Anand, the founder of the twenty first era. आज का topic है, क्या 5G technology से इंसानों की जान जा रही है? क्या coronavirus को फैलाने में 5G का ही सबसे बड़ा रोल है? क्या 5G radiation से और 5G technology से ही इंसानों की स्वास्थ्य ख़राब हो रहा है? क्या ये सच है? ये जो अदर social media platforms पे Facebook, WhatsApp and Twitter and any other social platform पे ये जो वायरल वीडियो हो रही है, ये जो बातें लोग कह रहे हैं कि 5G technology से ही coronavirus फैल रहा है, जहाँ जहाँ 5G radiation जा रहा है वहाँ वहाँ coronavirus फैल रहा है, वहाँ वहाँ लोग मर रहे हैं, वहाँ वहाँ उनकी स्वास्थ्य ख़राब हो रहा है, क्या ये सच है? सबसे पहले बात कि 5G testing, 5G testing तो पूरी दुनिया में नहीं हो रही है। जहाँ जहाँ कुछ कुछ देशों में 5G testing हो रहा है वहाँ वहाँ corona फैल रहा है। क्या ये सही है? बिल्कुल गलत, ऐसा कुछ भी नहीं है। सबसे पहले 5G technology पूरी दुनिया में सारे कंट्रीज़ में हो नहीं रही है, और जिस कंट्रीज़ में हो रही है वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है कि corona वहाँ बहुत पीक पे है या बहुत corona फैल रहा है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा corona पेशेंट्स वहाँ मिल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इंडिया में कुछ लोग या कुछ ट्यूटोरियल, कुछ एडिटोरियल, कुछ लोग ये बातें कह रहे हैं कि 5G technology से, 5G radiation से coronavirus फैल रहा है, coronavirus हो रहा है, बस इसका कोई पुख्ता सबूत नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सारे के सारे फेक न्यूज़ फैलाए जा रहे हैं, सारा झूठ बोला जा रहा है। ठीक है, 5G technology की टेस्टिंग पर रोक लगाया जा रहा है। यार ये सच बात है कि 5G technology की टेस्टिंग पर रोक लगाया जा रहा है, इससे क्या होगा? 5G technology से अगर टेस्टिंग पर रोक लगा भी दिया जाए, इससे क्या होगा? दुनिया एक दशक पीछे चली जाएगी। अगर हम कुछ चीज़ आगे कर रहे हैं, कुछ आगे बढ़ रहे हैं, आगे की टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करना चाहते हैं, आगे की टेक्नोलॉजी अडॉप्ट कर भी रहे हैं, ये तो वही बात हो गई कि भाई आप ईवीएम से वोटिंग करवाइएगा तो हम इलेक्शन हार जाएंगे, भाई बैलेट पेपर ही ठीक है अपने लिए। ये बात यही चीज़ है कि 5G technology से अगर 5G technology use कर रहे हैं वो बहुत सही है, उसमें कोई कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ तक साइंटिस्ट भी, सब जगह के साइंटिस्ट, बहुत सारे रिसर्च भी हुए इस चीज़ पे, ऐसा किसी भी साइंटिस्ट ने, ऐसा कहीं से भी कोई न्यूज़ नहीं है कि 5G technology इंसानों की जान ले रही है या 5G technology से पेंडेमिक बढ़ रहा है। कुछ लोग 5G technology की टेस्टिंग पर रोक लगाने की भी बात कह रहे हैं, तो यार सरकार बेवकूफ़ नहीं है। 5G technology पे टेस्टिंग पर अगर रोक लगा भी दिया जाए, रोक लग भी जाता है, तो इससे फ़ायदा क्या होगा?
लिटरली इससे फ़ायदा क्या होगा आपको? टेक्नोलॉजी बेस्ड आज के युग में आप कह रहे हैं कि आप टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट मत कीजिए, उस पर रोक लगा दीजिए क्योंकि उसमें रेडिएशन है। हाँ, रेडिएशन है। 4G टेक्नोलॉजी के मुकाबले 5G टेक्नोलॉजी में more than five to ten times ज़्यादा रेडिएशन है, बट इसका ये मतलब नहीं है कि इससे लोगों की जानें जा रही हैं, इससे लोगों की स्वास्थ्य ख़राब हो रही है। ठीक है, आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ। यूके United Kingdom में एक इंसान ने वोडाफोन कंपनी के टावर पे पेट्रोल बम फेंक दिया। क्यों? क्योंकि उसे ये बात का शक था कि ये जो वोडाफोन कंपनी का जो टावर है इससे 5G Radiation फैल रहा है, जिससे यहाँ के लोगों की जानें जा रही है। यार ऐसे इंडिया में भी वोडाफोन यूज़ करता हूँ, मैं वोडाफोन यूज़र मैं भी यूज़ करता हूँ। यार यहाँ मैं अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ, अगर यहाँ बम फेंक दिया जाए ना तो पता चले वीडियो बना का बना रह जाए, अपलोड भी ना हो यूट्यूब पे। ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है। दूसरी चीज़ ये बात है कि 5G टेक्नोलॉजी का जो रेडिएशन है, ठीक है, इसका जो स्पेक्ट्रम है, इसमें 5G टेक्नोलॉजी में सबसे बड़ी बात कि स्पेक्ट्रम बैंड यूज़ किया जाता है, जिसमें मिड बैंड भी होता है, जिसमें मिलीमीटर वैक्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें रेडिएशन बहुत ज़्यादा होता है। इस रेडिएशन से इसकी फ्रिक्वेंसी 5G की फ्रिक्वेंसी बहुत ऊंची हो जाती है, मतलब कि फ्रिक्वेंसी बहुत हाई होती है। लेकिन इस हाई फ्रिक्वेंसी का बॉडी से या स्वास्थ्य से कुछ लेना देना नहीं है। हाँ, अगर आप किसी भी चीज़ का बहुत हैवी यूज़ कीजिएगा तो उसका एडवांटेज है, वहाँ डिसएडवांटेज भी है। जहाँ एडवांटेज है वहाँ डिसएडवांटेज, जहाँ पॉजिटिविटी है वहाँ नेगेटिविटी भी है। तो 5G टेक्नोलॉजी का ऐसा कुछ भी दुनिया में ऐसा कोई न्यूज़ ही नहीं आया है जिसके कारण ये कहा जाए कि 5G टेक्नोलॉजी बहुत बुरा है, इसका यूज़ नहीं किया जाना चाहिए, इसका बॉडी पे बैड इम्पैक्ट पड़ता है, इसके हार्ट पे ब्रेन पे बैड इम्पैक्ट पड़ता है। हाँ, उसके रेडिएशन से 4G यूज़ कीजिए, 2G यूज़ कीजिए, 3G यूज़ कीजिए, आप ज़्यादा यूज़ कीजिएगा उसका रेडिएशन उस वक्त भी आपको हार्म करेंगे। आप ज़रूर से ज़्यादा कुछ भी यूज़ कीजिएगा तो उसका डिसएडवांटेज होगा ही होगा। यहाँ तक कि वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड वाइड में 125 कंपनियां हैं जो 5G लॉन्च करने वाली हैं, कुछ ने कर दिया है और कुछ लॉन्च करने वाली है। मतलब कि वर्ल्ड वाइड 125 कंपनियां 5G टेक्नोलॉजीज़ को रन करेंगी पूरी दुनिया में और 5G टेक्नोलॉजी पे काम कर रही हैं, कुछ काम कर रही हैं और कुछ ने अपना सर्विस देना ऑपरेट कर भी दिया। अमेरिका के नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन का ये रिसर्च में दावा किया गया है कि वहाँ के साइंटिस्ट ने ये दावा किया गया है कि 5G टेक्नोलॉजी से किसी भी तरह का कोई हार्म नहीं है, ये पूरी तरह फेक न्यूज़ है। ठीक है, इतना ही नहीं, मेरी एक फ्रेंड है, उसने एक दिन व्हाट्सएप पे मेरी ऐसी बातें हो रही थी, उसने कहा कि यार पता है नाक से खून आ रहा है।
हम बोले अच्छा ऐसी बात है। बोलते हाँ। तो बोलते हैं हाँ। तो मैंने बोला ऐसे पूछा, ऐसा क्यों यार, 5G Radiation के कारण हो रहा है। पहले देखते थे, पहले कुछ नहीं होता था, अब नाक से खून आ रहा है, गला सूख रहा है। यार ये क्या बुलशिट है यार, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। लोग तो यहाँ तक कहने लगे हैं कि 5G Radiation से हवा में, हवा को जहरीला बना दे रहा है, 5G Radiation हवा को जहरीला बना दे रहा है। जहाँ जहाँ 5G Radiation जा रहा है वहाँ वहाँ coronavirus जा रहा है, उससे coronavirus फैल रहा है, लोग मर रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये एक कहते हैं गलत फहमी है और कुछ भी नहीं है। आपके नाक से खून आ रहा है, डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। आपके गला सूख रहा है, पानी पीजिए। 5G Radiation का इसके हाथ से कोई लेना देना नहीं है। पता नहीं कौन क्या कैसे फेक न्यूज़, बस फेक न्यूज़, बस फेक न्यूज़ फैलाया जा रहा है, फैलाया जा रहा है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को सामने आके जवाब देना पड़ गया। वो डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, 5G technology से coronavirus नहीं फैल रहा है। coronavirus एक पेंडेमिक है, इसको पेंडेमिक की तरह ही लिया जाए। ये एक महामारी है जिसके कारण आपको दिक्कतें हो रही हैं। 5G technology का इसका कोई लेना देना नहीं है। जहाँ 5G का टेस्टिंग चल रहा है वहाँ coronavirus है, और जहाँ 5G का टेस्टिंग नहीं चल रहा है वहाँ भी coronavirus है। मतलब ये कि जिस कंट्री में coronavirus है वहाँ 5G testing हुआ है फिर भी coronavirus है, और जहाँ 5G testing नहीं हो रहा है वहाँ भी coronavirus है। 5G कैसे कोई लेना देना नहीं है। 5G अपनी जगह, coronavirus अपनी जगह। गवर्नमेंट को सपोर्ट कीजिए, जो गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन है उसको फॉलो कीजिए, गवर्नमेंट की गाइडलाइंस को फॉलो कीजिए। घर में रहिए, स्वस्थ रहिए, घर से बाहर मत निकलिए, ऑलवेज मास्क वेयर कीजिए, हैंड को सैनिटाइज़ कीजिए, स्वस्थ रहिए। 5G अलग है, corona अलग है, दोनों को एक साथ मैच मत कीजिए, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। So beware and stay healthy, stay safe. Vande Mataram and let's fly together in the new twenty first era. इक्कीसवीं शताब्दी की तरह माइंड सेट कीजिए, इक्कीसवीं शताब्दी की तरह जिए, ना कि अपना दिमाग बीसवीं शताब्दी या उन्नीसवीं शताब्दी की तरह जैसे पिछले से चला आ रहा है वैसे ही चल रहा है, वैसे ज़िंदगी कट रहा है। दुनिया बहुत बदल चुकी है, दुनिया को टाइम को अडॉप्ट कीजिए। जैसे दुनिया दुनिया बदल रही है उसी तरह से आप भी खुद को टाइम के साथ, सेंचुरी के साथ, युग के साथ चेंज कीजिए। मैं जो अफवाह फैल रही है उस अफवाह में मत आइए, एक अपना नया युग की तरह बढ़िए, एक टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कीजिए, अच्छे से रहिए। बस यही शुभकामनाएं हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को, और अपना सपोर्ट ऑलवेज देते रहिए। हाँ, कमेंट्स कर दीजिए। Thank you so much. Vande Mataram.